Hello students, we are going to continue exercise 6.4, question number second. Read the statement carefully. Find the number of digits in the square root of the following numbers. ये नीचे हमारे पास फाइव पार्ट्स हैं इस क्वेश्चन के। हमें नंबर ऑफ Digits निकालने हैं, यानी कि अगर इनका Square Root लें तो वो कितने डिजिट नंबर होगा। और स्पेशली इस क्वेश्चन में कहा गया है विदाउट एनी कैलकुलेशन, बिना किसी कैलकुलेशन के किए हमें इसका आंसर बताना है। तो चलिए पहले कंसेप्ट समझते हैं कि विदाउट एनी कैलकुलेशन हम कैसे बता सकते हैं। सबसे पहले देखिए, आपने डिवीजन मेथड किया है ना, डिवीजन मेथड जैसे मान लो 1296, आपको इसका डिवीजन मेथड यूज करके Square Root निकालना सिखाया गया है। मैं थोड़ा सा वो रिवाइज करवाता हूं, हालांकि उसकी इतनी ज़्यादा यूजेज नहीं है, लेकिन फिर भी एक कंसेप्ट समझने के लिए ध्यान रखना है। जैसे थ्री के टेबल पे हम करते थे थ्री थ्री ज़ार नाइन, ट्वेल्व में से नाइन माइनस करोगे थ्री, नाइन सिक्स नीचे आ जाता था, थ्री का डबल सिक्स, मैं स्पीडली वाइंड अप करता हूँ, और यहाँ पर सिक्स लगाते थे, सिक्स हज़ार थ्री नाइन्टी सिक्स, और रिमाइंडर क्या आता था, ज़ीरो। अब यहाँ पे एक चीज़ देखिए, यहाँ पे आंसर क्या आया जी, वन टू नाइन सिक्स का Square Root थर्टी सिक्स। अब हमने यहाँ कैलकुलेशन नहीं करनी, मैं यहाँ से आपको आइडिया देने वाला हूँ। देखो हमारे पास टू डिजिट नंबर आया, Square Root of one two nine six क्या आया, थर्टी सिक्स। थर्टी सिक्स कितने डिजिट नंबर है, टू डिजिट नंबर है। यहाँ पर वंस प्लेस पर सिक्स आ रहा है, टेंस प्लेस पर थ्री आ रहा है। अब देखो यहाँ पे जब आप पेयर बनाते थे ना, ये नाइन्टी सिक्स का एक पेयर बनाया, ट्वेल्व का एक पेयर बनाया, बार लगाते थे ऊपर, बस याद क्या रखना है, जितने बार लगाते थे ना उतने डिजिट नंबर बनेगा, जितने बार लगाते थे। अभी मैं अगर यहां पे इसके आंसर्स लिखने शुरू करूं, नंबर ऑफ Digits, बिल्कुल सिंगल स्टेप में इसका आंसर आएगा, बिल्कुल सिंगल स्टेप में। जैसे 64 में पेयर पे बार लगाते थे ना, पीछे से शुरू करते थे, यहां तो सीधा 64 के ऊपर ही बार लग जाएगा। तो एक बार बार आया तो नंबर ऑफ Digits कितने आएंगे, एक। अभी वैसे मैं इसका अगर बताऊं भी तो सिक्स रूट सिक्सटी फोर किसके इक्वल होता है, एट होता है, सिंगल डिजिट ही होता है ना, लेकिन हमें तो बार से पता लग गया। यहां देखो एक बार तो 44 पे आएगा, एक आएगा वन के ऊपर, राइट। कितने बार लगे यहां पर, दो बार लगे, तो नंबर ऑफ Digits कितने होंगे, टू होंगे। हाँ, अपनी नॉलेज के लिए ये देखिए रूट वन फोर्टी फोर किसके इक्वल होता है जी, ट्वेल्व के इक्वल होता है। देखिए टू डिजिट नंबर आ रहा है ना, यहां देखिए बार लगाओ, दो बार लगे तो इसमें Square Root अगर डबल फोर एट नाइन का लेंगे तो उसमें नंबर ऑफ Digits कितने आएंगे, टू आएंगे। मुझे बार से ही आइडिया हो जाता है। हाँ, इस अपनी नॉलेज के लिए डबल फोर एट नाइन का अगर आप Square Root निकालेंगे तो जी वो सिक्सटी सेवन आएगा, टू डिजिट नंबर ही आएगा। इधर देखिए एक बार, दूसरा बार, तीसरे नंबर पे अकेला टू भी है।
तो कितने बार लगा रहे हो यहाँ पर? तीन लगा रहे हैं तो नंबर ऑफ Digits कितने होंगे जी? थ्री होंगे। वैसे इसका आंसर क्या है, हालांकि इस क्वेश्चन में पूछा नहीं गया है, जस्ट अपनी नॉलेज के लिए 27225 का Square Root होता है जी 165। अब यहां पर देखते हैं एक बार, दूसरा और तीसरा, तीन पेयर्स बन रहे हैं, तो यहां पर नंबर ऑफ Digits कितने होंगे Square Root में? थ्री होंगे। और इसका Square Root भी देख लेते हैं कितना आता है। इसका Square Root आता है जी 625। तो कुल मिलाकर नंबर ऑफ Digits अगर Square Root के बताने हो तो सिर्फ और सिर्फ पीछे से पेयर्स बनाने हैं, बार लगाने, जैसे डिवीजन मेथड में आपको लगाना सिखाया था, बस वो नंबर ऑफ बार्स काउंट करो, उतने ही Digits हमारे आते हैं Square Root में, राइट। तो आज हमने सेकंड क्वेश्चन किया। I hope कि सेकंड क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। कल हम आगे कंटिन्यू करेंगे। Thank you.